गुड मॉर्निंग एवरीवन और स्वागत है आप सबका मेरे एक और नए व्लॉग में। और व्लॉग को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, आप लोग मुझे सबसे पहले Instagram में फॉलो कर लो, क्योंकि वीडियो थोड़ा चलता है एक दो दिन डिले, लेकिन हाँ मैं ट्राई करूंगा इंस्टा में जो अपडेट है ना वो टाइम टू टाइम मिलता रहे, तो मेक श्योर कि आप लोग मुझे Instagram में फॉलो कर लो। तो आज होने जा रहा है मेरा फर्स्ट इंटरनेशनल ट्रिप स्टार्ट, तो अभी बहुत सारा काम अभी बाकी है। फ्रेश होकर तो मैं आ गया हूँ, अभी पैकिंग अभी तक चल रहा है, पीछे हो रहा है सारा मेरा डिवाइस चार्ज, तो अभी बहुत सारा काम है। चार या साढ़े चार बजे हमारे कैब वाले भैया भी आ जाएंगे जो हमें एयरपोर्ट ले जाएंगे। एक्चुअली जो मेरा फ्लाइट है वो नौ बजे का है, लेकिन हाँ मैं साढ़े चार या पाँच बजे तक निकल जाऊंगा घर से, क्योंकि अगर आपका इंटरनेशनल फ्लाइट है तो उसके लिए चार घंटे पहले आपको एयरपोर्ट में होना होता है। और भी बहुत सारा डॉक्यूमेंट वगैरह, वीजा वगैरह, बहुत सारा बात सब है जो एक एक करके मैं शेयर करूंगा आपके साथ। तो हाँ ये पूरे सीरीज में बने रहना। होप कि मैं ट्राई करूंगा जितना ज्यादा हो सके थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ आपको। और नींद देख लो अच्छे से हुआ नहीं है, आइस पूरा रेड हो गया है, लेकिन कोई नहीं, हो जाएगा नींद, अपना फ्लाइट में तो सोकर ही जाना है। बाकी जल्दी से पैकिंग करते हैं, रेडी होते हैं, फिर मिलते हैं। वैसे तो मैं मैक्सिमम ट्रिप में ये वाला बैग को यूज करता था, बट इस वाले ट्रिप में मैं ये वाले बैग को यूज करने वाला हूँ। और साइड बैग में हमेशा ये वाला यूज करता हूँ जो कि वाइल्ड क्राफ्ट का है। बहुत सही लगता है मुझे ये बैग, काफी कुछ आ जाता है इसमें, जैसे कि मेरा पासपोर्ट, दो मोबाइल फोन, पर्स और भी बहुत कुछ। बट इस बार मुझे पूमा में ये वाला दिखा साइड बैग, तो ये मुझे बहुत सही लगा। ये वाला देख लो, ये मेरे को बहुत सही लगा तो ये वाला मैंने ले लिया है। तो हाँ साइड बैग ये वाला होगा, बैकपैक वो वाला होगा, लगेज मेरा ये, और इसमें जाएगा मेरा सारा कपड़ा। सुबह का चार बारह हो रहा है और ये अपना पासपोर्ट, पासपोर्ट को रख लेते हैं इधर। बाकी यही सब है, अभी बहुत सारा तामझाम है। एक काम करते हैं जल्दी से चेंज करते हैं, फिर मिलते हैं। अभी मैं हो गया हूँ तैयार और देख लो यहाँ पे मम्मी भी रेडी है और मम्मी का एकदम new look.
Hi, good morning.
Mummy Mummy कितने दिन बाद ऐसा सूट पहन रही हो तुम?
समझो तुम्हारा जन्म से एक साल पहले का पहनेंगे।
बाकी हाँ मम्मी एकदम अपना नए पर्स के साथ रेडी हो गई है, सारा सामान हो गया है ऑलरेडी। यहाँ पे पांच बज चुका है और लगभग नौ बजे का हमारा फ्लाइट है। और हमेशा तो मैं कहीं ट्रिप पे निकलता हूँ तो मम्मी दही खिलाती है, लेकिन आज मम्मी भी साथ में है, तो चलो साथ में ही खाते हैं। ज्यादा नहीं, अपने पास ये दो ही लगेज है। बाकी ये मम्मी का हैंडबैग एक है और ये मैंने जो कल एक नया लिया था ये एक है। पर पर्सन के ऊपर थर्टी के जी है, क्योंकि मेरा जो फ्लाइट है वो emirates है और emirates से अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो थोड़ा सामान आप ज्यादा लेकर जा सकते हो। तो हाँ मेरे साथ भी ऑप्शन है ज्यादा ले जाने का, लेकिन अब है ही नहीं सामान उतना तो क्या ही ले जाऊँ। ट्राई करूंगा जहाँ मैं जा रहा हूँ अगर वहाँ से शॉपिंग हो गया तो वहाँ से लेकर आऊंगा मैं, वहाँ से लगेज भी एक ले लूंगा, क्योंकि मेरे पास ऑप्शन है मैं सिक्सटी के जी का सामान लेकर जा सकता हूँ अपने साथ। तो वहीं से मैं ट्राई करूंगा, कुछ अगर शॉपिंग वगैरह होता है तो वहीं से मैं लेकर आऊंगा। और अपना जो कैब ड्राइवर है वो नीचे वेट कर रहा है हमारा, तो जल्दी से निकलते हैं। चलिए भैया, जय माता दी। सुबह का टाइम ये रहता है ना कि रोड आपको काफ़ी खाली मिल जाता है और स्पेशली ये वाला रोड जो हम लोगों ने लिया ये तो खाली मिलेगा ही। कभी कभी कुछ कुछ ट्रक वालों का जाम मिल जाता है, लेकिन ठीक है अभी। और वो जो दिख रहा है ना वो है दक्षिणेश्वर टेम्पल, और भी सामने से मैं आपको दिखाता हूँ। भाई देख लो कितना खूबसूरत लग रहा है ये। और ये हमेशा की तरह रोहित भैया हमें लेने आ गए हैं। रोहित भैया हेलो हाई कर दीजिए थोड़ा सा।
जब भी मुझे एयरपोर्ट वगैरह जाना रहता है मैं भाई को ही फ़ोन कर लेता हूँ, वही आ जाते हैं लेने के लिए। और ये देख लो दक्षिणेश्वर टेम्पल, देख लो आज तो कार में बैठे बैठे ही सनराइज आपको दिखा दिया मैंने। और ये देखते ही देखते देख लो हम लोग एयरपोर्ट भी पहुंच चुके हैं, छह भी नहीं बजे है। मॉर्निंग के टाइम में जब भी मैं अपने घर से एयरपोर्ट के लिए निकलता हूँ ना, हार्डली ट्वेंटी मिनट लगता है, मतलब बीस पच्चीस मिनट लगता है एयरपोर्ट पहुँचने में। तो अपने को जाना है इंटरनेशनल डिपार्चर। और एक चीज़ मैंने देखा है, सुबह सुबह एयरपोर्ट में बहुत ही ज़्यादा बिजी टाइम रहता है। और ये कोई लग रहा है बांग्लादेश का फ्लाइट है, देख लो। ये रहा अपना गेट फोर बी। फाइनली मैं एयरपोर्ट में तो पहुंच गया हूं और ये सारा अपना पासपोर्ट वगैरह, और ये सामने मुझे दिख रहा है emirates का काउंटर। तो एक काम करते हैं, जल्दी से चेक इन वगैरह कराते हैं, बाकी जो जो प्रोसेस होता है मैं आपको बताता हूँ। अभी आ गया हूँ चेक इन काउंटर में, मम्मी उधर कहीं बैठी हुई है, मैं बोला कि बुला लूंगा मैं, तुम बैठे रहो। तो भाई साहब ये मेरा लाइफ का अब तक का सबसे ज़्यादा टाइम लगने वाला चेक इन था ये, पता नहीं बहुत लंबा टाइम लग गया इसमें। कहाँ मैं छः बजे लाइन में लगा था और अभी देख लो साढ़े छः छः पैंतीस हो गया, लगभग आधे घंटे से भी ज़्यादा लग गया। पहले मेरा बोर्डिंग पास मिल गया है, मैं बताऊंगा काउंटर में क्या क्या लिया इन लोगों ने। फिलहाल अभी जल्दी जल्दी एक काम करते हैं, सिक्योरिटी चेक करते हैं, इमिग्रेशन कंप्लीट करते हैं, उसके बाद मिलते हैं। तो सारा मेरा बोर्डिंग पास वगैरह हो गया है। मेरे पास कुछ भी दिरहम या फिर डॉलर डॉलर था बस थोड़ा ही था, तो मैं यहाँ पे एयरपोर्ट से ही दिरहम एक्सचेंज करवा रहा हूँ यहाँ से। तो यहाँ से मैंने दिरहम एक्सचेंज करवाया, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ करके मुझे रेट मिला यहाँ पे, काफ़ी महंगा है यार। मेरा हो गया है करेंसी चेंज और इमिग्रेशन भी कंप्लीट हो गया, अभी होगा सिक्योरिटी चेक अपना। तो एयरपोर्ट में अंदर आने के बाद भाई साहब जो भसड़ मचा, जैसा कि ये मेरा दूसरा इंटरनेशनल फ्लाइट है तो उतना भी तो मैं अभी तक प्रो हुआ नहीं हूँ कि भाई सब कुछ एकदम आराम से हो जाए, थोड़ा बहुत तो कंफ्यूजन रह ही जाता है। तो हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ डिटेल में कि क्या क्या हुआ। सबसे पहले जैसे ही मैं एयरपोर्ट के अंदर एंटर हुआ, एंटर करने के लिए आपको अपना पासपोर्ट दिखाना पड़ता है और टिकट दिखाना पड़ता है। वो दिखाकर आप अंदर आ जाओगे, सी आर पी एफ को दिखाना पड़ता है। अंदर आने के बाद आपका सबसे पहला काम रहता है आपको अपना चेक इन काउंटर ढूंढना, जो कि था हमारा emirates. जो emirates का काउंटर है ना वो फोर बी गेट से एकदम एंटर करते ही हमें दिख गया। तो हाँ, वहाँ पे सबसे पहले हम लोगों ने अपना वेब चेक इन करवाया और वहाँ पे लगा हमें सबसे ज़्यादा टाइम। और वहाँ वेब चेक इन करवाने के लिए मैं बता दूँ आपके हाथ में क्या क्या होना चाहिए। सबसे मेन आपका बोर्डिंग पास होना चाहिए। आप ट्राई करना वेब चेक इन करके ही आओ, आपको ही पता है चौबीस घंटे पहले शायद वेब चेक इन आप कर सकते हो। तो वेब चेक इन करके आना, अपना बोर्डिंग पास लेकर आना साथ में, साथ में आपका पासपोर्ट और वीज़ा, ये तीनों एक साथ ही रखना। और वीज़ा आपका दुबई के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है। क्या क्या प्रोसेस है आप गूगल में सर्च करोगे तो मिल जाएगा। कितना फी है कितना नहीं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ट्राई करूंगा दे देने का, क्योंकि मेरा ये सारा जो पैकेज है मैंने बुक माई छुट्टी के थ्रू बनवाया है, क्योंकि इनके साथ मैंने ऑलरेडी एक बार ट्रैवल कर चुका है। तो हाँ, पूरा ट्रस्ट है इनके ऊपर। कितना टोटल क्या खर्च पड़ा मैं सब कुछ बता दूंगा, पूरा सीरीज फॉलो करो। उन्होंने मेरा वीज़ा वगैरह का सारा अरेंजमेंट कर दिया था। तो फिर उसके बाद मिल गया मुझे अपना ये बोर्डिंग पास, और बोर्डिंग पास मिलने के बाद हमारा हुआ इमिग्रेशन। मेरे से तो कुछ भी नहीं पूछा गया, लेकिन मम्मी से कुछ पूछा गया। और ये मम्मी के साथ मेरा फर्स्ट इंटरनेशनल फ्लाइट होने वाला है। और स्पेशली ये जो ट्रिप है ना मम्मी को ही डेडिकेटेड है, मम्मी के लिए ही मैं कर रहा हूँ ये। बाय the way आप में से काफी लोगों ने गेस कर लिया था मैं दुबई जा रहा हूँ, तो हाँ जी मैं दुबई जा रहा हूँ, वो भी emirates से। वैसे काफी लोग गेस कर रहे थे कि मैं बाली या फिर थाईलैंड जा रहा हूँ, नहीं भाई, मेरा इंटरनेशनल ट्रिप का शुरुआत हुआ माले मालदीव से और सेकंड दुबई, अब थर्ड पता नहीं कहाँ होता, लेकिन सेकंड सबसे मेन मम्मी के साथ हो रहा है। तो मम्मी इमिग्रेशन ऑफिसर तुमसे क्या पूछा?
पूछा आप किस लिए जा रही हैं?
हिंदी में।
हाँ, तो हमने कि हम घूमने जा रहे हैं, तो फर्स्ट है अब हमने यहाँ फर्स्ट है।
हाँ फिर घूमने, हाँ फिर अच्छा बस और कुछ नहीं। तो बस मम्मी से यही पूछा, और मम्मी से वीज़ा के लिए भी बोल रहा था ना, मम्मी से बस इतना ही पूछा। और मम्मी के जस्ट पीछे ही मैं था, तो मम्मी से वीज़ा के लिए भी पूछ रहे थे, तो वही वीज़ा मैंने प्रिंट करवा के रखा था, वो दिखा दिया मैंने। बस उसके बाद क्या हुआ, ठप्पा लग गया। और वहाँ पे जैसे ही मम्मी का ठप्पा लगा, मम्मी मेरे को इशारा से दिखा रही है, देखो मेरा पहला ठप्पा लग चुका है। तुम्हारा पहला ठप्पा फाइनली लगे गया आखिर। और देखो भाई, मेरी मम्मी का जो पहला इंटरनेशनल फ्लाइट है वो भी ऐसा वैसा फ्लाइट नहीं है, emirates. तुम्हारा पहला इंटरनेशनल फ्लाइट वो भी emirates. मम्मी कितना लोगों का ड्रीम होता है emirates में बैठना।
सब ऊपर वाला का मेहरबानी है,
थोड़ा मेरे को भी thanks बोल दो।
तो उसके बाद ही तो तुम हो बेटा।
और मैं तो हमेशा thanks बोलता हूँ मम्मी को ही, क्योंकि मेरे लिए सब कुछ मम्मी है। क्योंकि आज मैं जो भी कुछ कर पा रहा हूँ वो मम्मी के सपोर्ट और प्यार के वजह से, मैं तो यही जानता हूँ। फिर वो इमिग्रेशन में ठप्पा लगने के बाद उसके बाद हुआ हमारा सिक्योरिटी चेक। सिक्योरिटी चेक वही आपका सारा तामजाम बैग से सब कुछ निकालो, ये करो, बेल्ट निकालो, वो सब होने के बाद अभी मैं अपने गेट पे आ गया हूँ। हमारा गेट नंबर टेन है। और ये emirates टिकट मैंने कितने में बुक किया, क्या क्या लगा, मैं सब कुछ आपको डिटेल में बताऊंगा, वीडियो में बने रहो। फिलहाल अभी बहुत टाइम है, अभी टाइम देख लो कितना हो रहा है, अभी साढ़े सात बज रहा है, नाइन फोर्टी फाइव का हमारा फ्लाइट है। अभी लगभग मेरे पास दो घंटे हैं, तो मैं ट्राई करता हूँ वीडियो अपना एक एडिट कर लेने का। वैसे मेरे पास ऑप्शन है लाउंज लेने का, लेकिन लूंगा नहीं मैं, नहीं तो लाउंज में फिर वहाँ बिजी हो जाऊंगा तो एडिट नहीं कर पाऊंगा। Kolkata airport के मैं ये इंटरनेशनल सेक्शन में फर्स्ट टाइम आया हूँ। वैसे मैं लाउंज भी ले सकता हूँ लेकिन लूंगा नहीं मैं। और वहाँ पे काफी सारा रिक्लाइनर लगा हुआ है, वो काफी सही लग रहा है। अदरवाइज फूड कोर्ट में बस तीन चार ऑप्शन है, बाकी लाउंज है। तो देख लो इस वाले साइड में बहुत मस्त ऐसा रिक्लाइनर सब लगा हुआ है, रेस्ट करने के लिए बेस्ट है। इस वाले साइड में कितना मस्त रिक्लाइनर सब लगा हुआ है, मतलब तुम आराम से सो भी सकती हो।
हाँ देखे तो ना ना।
सोना है क्या? तो ये अपना फ्लाइट आ चुका है, देख लो साइज देख लो एक बार इस फ्लाइट का। ट्रिपिकल देसी मम्मी भाई इंटरनेशनल फ्लाइट ले रही है, emirates से जा रही है, dubai जा रही है। और क्या लाई है खाने के लिए मालूम है? ये बिहार का शान है लिट्टी। बाय the way ये तला हुआ लिट्टी है, सत्तू का लिट्टी। <laughs> फाइनली हमारा बोर्डिंग स्टार्ट हो गया। मम्मी एक्साइटेड?
बहुत।
मेरे को खुद से ज़्यादा खुशी तो मम्मी के लिए हो रहा है कि मम्मी का ये फर्स्ट इंटरनेशनल फ्लाइट है।
नया शहर,
नया शहर नहीं, नया देश।
नया देश, नई जर्नी।
मेरा ये ड्रीम था मम्मी को खुद से कभी इंटरनेशनल ट्रिप पे लेके जाऊंगा मैं, और फाइनली लेके जा रहा हूँ मैं। अभी तो वैसे जो मेरा टिकट है इकोनॉमी क्लास में, लेकिन फ्यूचर में कभी बिजनेस या फिर फर्स्ट क्लास भी होगा। सबसे मेन बात क्या है मालूम है, कोलकाता से मुझे ये डायरेक्ट फ्लाइट मिल गया। मुझे लग रहा था मुंबई जाना होगा, दिल्ली जाना होगा, चेंज करना होगा, नहीं, कोलकाता से डायरेक्ट मुझे emirates मिल गया। तो ये सामने ही अपना फ्लाइट है, देख लो। चलो जी एंटर करते हैं अंदर। भाई साहब तो अलग ही दुनिया है। ये आ गया अपना गरीबों वाला क्लास। भाई साहब कितना लंबा फ्लाइट है ये। फोटोज एंड वीडियोस में ही मैंने देखा था emirates अंदर से इतना बड़ा है। Good morning. तो अभी हम लोग अपने सीट पे तो बैठ गए हैं और सीट तो हमें काफ़ी कमाल का मिला है। सबसे मेन बात है emirates जैसे फ्लाइट में विंडो सीट मिल गया। तो मम्मी कैसा लगा ये फ्लाइट अंदर से?
बहुत अच्छा लगा। पहले तो इतना ही लंबा फ्लाइट है।
फ्रंट गेट से हम लोग एंटर हुए एकदम लास्ट में, भाई साहब अच्छा खासा लंबा है ये अंदर से। बाकी अभी बहुत कुछ है भाई, अभी दुबई जा रहे हैं हम लोग, वो भी emirates से। तो मम्मी को अभी बहुत ऐसा ऐसा चीज़ दिखेगा जो मम्मी को बिलीव ही नहीं होगा। मम्मी बोल रही है फ्लाइट इतना बड़ा भी होता है, इतना भारी उड़ता कैसे होगा। बाय the way seat मैं बोलूँगा कंफर्टेबल है, लेग रूम भी जितना होना चाहिए उतना है। वैसे मैं बता देता हूँ फ्लाइट में अगर आप बैठते हो तो क्या क्या देते हैं। तो जैसा कि आपको मैंने बताया मुझे मिला है विंडो सीट, और ये सामने में देख लो इतना बड़ा स्क्रीन। अब पता नहीं ये स्क्रीन काम करता है कि नहीं, वो मैं बाद में बताऊंगा। और यहाँ पे देख लो एक ऐसा ब्लैंकेट मिला है, अब पता नहीं ये ब्लैंकेट को साथ ले जा सकते हैं कि नहीं, मैं तो फर्स्ट टाइम ट्रैवल कर रहा हूँ तो मुझे उतना आइडिया है नहीं। और साथ ही यहाँ पे हेडफोन भी मिला हुआ है, और इसको हमें ले भी जाओगे तो यूज़ कैसे करोगे। इसका पिन देखो किस टाइप का है, डबल टाइप का पिन है, यूज़ भी नहीं कर पाओगे। तो हाँ साथ में हेडफोन भी मिला हुआ है emirates का। तो मस्त यहाँ पे मूवीज़ वगैरह देखेंगे, क्या क्या मूवी है, क्या क्या ऑप्शन है, वो देखते हुए जाएंगे। और बाकी यहाँ पे रिमोट कंट्रोल है, निकालेंगे कैसे इसको, अच्छा ऐसे। तो ये सारा कंट्रोल देख लो हाथ में है। अच्छा ये सबसे मेन चीज़ है, ये मम्मी जानते हो कैमरा लगा हुआ है, जैसे तुम फ्लाई करोगे ना तो तुम बाहर का भी नज़ारा देख सकते हो इससे। तो हम लोग कैसे फ्लाई करेंगे मम्मी, कोलकाता अहमदाबाद होते हुए हम लोग पाकिस्तान के ऊपर से जाएंगे, फिर यहाँ पे है दुबई। तो यही सब सीन है अभी। और मूवी भी बहुत अच्छा अच्छा मूवी दिख रहा है मुझे। हिंदी मूवी में क्या क्या ऑप्शन है वो देखना पड़ेगा। देखो पाकिस्तानी मूवी है, मुझे इंडियन मूवी देखना है। मूवी में भी काफ़ी अच्छा खासा ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पे एंटरटेनमेंट के लिए भी बहुत कुछ है। जब फ्लाइट टेक ऑफ करेगा तब मैं आपको दिखा दूंगा। और बाकी तो सबसे बेस्ट मुझे यहाँ लगा यू एस बी पॉइंट दिया हुआ है, चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है। तो ये चीज़ मुझे बेस्ट लगा। आपके फ़ोन में चार्ज नहीं है, आराम से आप फ्लाइट में भी अपना फ़ोन वगैरह चार्ज कर सकते हो। फाइनली अब हम लोग टेक ऑफ करने वाले हैं। मम्मी जय माता दी।
जय माता दी।
और बाकी एक चीज़ मैंने नोटिस किया, इनका ये जो एयर कंडीशन है ना बहुत खतरनाक कूलिंग कर रहा है। लग रहा है emirates को भी पता है दुबई की गर्मी के बारे में। एक और सबसे बेस्ट चीज़ क्या है ना, विंडो काफ़ी क्लीन है, तो बाहर के नज़ारे मैं दिखा पाऊंगा आपको। emirates का मुझे ये भी काफ़ी अच्छा लगता है ना। बाय the way ये देख लो, ये अपना फ्लाइट है E K five seven one, seat है मेरा फोर्टी थ्री के। emirates का मुझे ये काफ़ी अच्छा लगता है ना। यहाँ पे देख लो watch air show and camera, तो आप अपने स्क्रीन पे भी देख सकते हो। तो देखते हैं कैमरा ऑन करके क्या सीन है। तो ये मेरे को लग रहा है फ्लाइट के एकदम फ्रंट वाले साइड का कैमरा है। अच्छा ये नीचे का कैमरा है। ये काफ़ी मज़ा आएगा जब फ्लाइट ऊपर के तरफ रहेगा तब नीचे क्या क्या आएगा वो दिखाने में। तो ये काफ़ी सही है emirates का, मुझे ये काफ़ी सही लगा। कैमरे से आप देख सकते हो। फाइनली हमारा जो फ्लाइट है टेक ऑफ होने वाला है। और मम्मी देख लो अपने बेटियों को वीडियो कॉल में दिखा रही है, लाइक देखो अंदर में टीवी भी है, ये है वो है। <laughs> बाकी देख लो अंदर से कुछ ऐसा है। ये टाइम वैसे हो गया है अभी नाइन फोर्टी फाइव, देखते हैं कब तक टेक ऑफ करता है। फाइनली हम टेक ऑफ कर चुके हैं। लगभग तीन साढ़े तीन घंटे का फ्लाइट है ये। जाएंगे मूवी देखते देखते, मैं तो एडिटिंग कर लूँगा, मम्मी मूवी देखते देखते जाएगी। और बाहर का भी कुछ ये नज़ारा है। और ये जो कैमरा यहाँ पे लगा हुआ है ना, ये उतना क्लियर नहीं है। अगर क्लियर रहता तो काफ़ी मस्त नज़ारा मिलता है यहाँ से। बाकी यही छोटा छोटा इन्फॉर्मेशन अगर मिलता रहेगा तो आपको भी मैं देते रहूँगा। और इसके बाद क्या खाने को आता है क्या नहीं, जो भी आएगा मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। फ्लाइट अपना मस्त टेक ऑफ कर गया है। और मम्मी देख लो यहाँ पे मूवी भी देख रही है। कौन सा मूवी देख रही है?
विवा। और वैसे काफ़ी अच्छा अच्छा मूवी का ऑप्शन है, मतलब टाइम पास हो सकता है अच्छे से आपका। मम्मी तो अभी अपना मूवी इंजॉय कर रही है और मैं लग गया हूँ अपने एडिटिंग में। और अभी मिल चुका है हमें मास्क और साथ ही सैनिटाइज़र। और अभी मैं एक चीज़ देख रहा हूँ, ऑन एयर मुझे वाईफाई भी मिल रहा है। तो अभी मैंने इंटरनेट पैक का पता किया, emirates में आपको ऑन एयर इंटरनेट भी मिल जाएगा। आप उसको अपने कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। बहुत सारे कार्ड का ऑप्शन है, Visa, Mastercard, American Express और भी बहुत सारा कार्ड का ऑप्शन है यहाँ पे। बाकी जो आपको इंटरनेट आप यहाँ पे परचेस करोगे ना, वो one point nine nine U S D का है, मतलब one point nine nine dollar. इसमें बस आप मैसेज यूज़ कर पाओगे, लाइक वीडियो कॉल या फिर फोटोज़ वगैरह पोस्ट नहीं कर पाओगे। हाँ जी, तो देख लो ये हमें खाना सर्व हो चुका है, वो भी इंडिया टाइम लगभग बारह बजे। और मम्मी ने ये लिया है वेज वाला ऑप्शन और मैंने लिया है नॉन वेज। तो मैं दिखा देता हूँ वैसे क्या क्या है। ये तो शायद कटलरीज लग रहा है मुझे। अच्छा, ये जो कटलरीज है आपको वो नॉर्मल टाइप का नहीं मिलता है, डिस्पोजेबल टाइप का। तो यहाँ मिलता है स्टील का कटलरीज। है ड्रिंकिंग वाटर है क्या? मैंने तो नॉन वेज लिया है, तो नॉन वेज में बाकी सारा ऑप्शन सेम है, इसमें एक चेंजेस होगा तो वो मैं दिखा दूंगा मम्मी को क्या मिला है और मुझे क्या मिला है। ड्रिंक का भी बहुत सारा ऑप्शन था इनके पास और सब कुछ कॉम्प्लीमेंट्री है बाय the way. ये जितना भी मैं खाना, ड्रिंक जो भी कुछ दिखा रहा हूँ सब कुछ कॉम्प्लीमेंट्री है। बाकी मम्मी ने ये वेज वाला ऑप्शन चूज़ किया था, तो मम्मी टेस्ट करके बताएगी कैसा है कैसा नहीं है। अदरवाइज इसके अलावा पास्ता है और क्या है
शायद रायता है ये।
पता नहीं, कुछ तो होगा ये। अब मैं दिखा देता हूँ कि नॉनवेज में मुझे क्या मिला है। सच बताऊँ तो खाना देखकर तो बहुत ज़्यादा यम्मी लग रहा है। वैसे और बस लगभग डेढ़ हज़ार किलोमीटर हमें जाना है। अभी जो दुबई का लोकल टाइम है देख लो, ten twenty six A M हो रहा है। अभी हम लोग दस हज़ार तीन सौ तिरसठ मीटर ऊपर है सी लेवल से। और बाहर का टेम्परेचर देख लो माइनस थर्टी सिक्स। और यहाँ अपना खाना भी आ गया, तो चलो खाना ट्राई करते हैं, बताते हैं कैसा है खाना इनका। तो सूट के चक्कर में अभी तक मैंने खाना नहीं खाया है। मम्मी खाना खा रही है। मम्मी कैसा लगा खाना?
सबसे अच्छा इसका पालक पनीर और पुलाव लग रहा है हम लोग को।
पास्ता कैसा लगा? हाँ, अगर आप वेजिटेरियन हो और सोच रहे हो फ्लाइट में क्या खाना है क्या नहीं, emirates आपके लिए बेस्ट है। मम्मी बता रही है बहुत अच्छा लगा मम्मी को पालक पनीर और साथ ही पुलाव। मेरा देखते हैं नॉनवेज वाला कैसा है। चिकन ट्राई किया, चिकन एक नंबर है। अब मैं थोड़ा राइस के साथ मिक्स करके खा रहा हूँ।
इतना बार हम फ्लाइट में सफ़र किए लेकिन सबसे बेस्ट खाना हमको यही लगा है।
बाकी राइस का क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। जो पुलाव है ना, बहुत ही अच्छा पुलाव है। सभी का सभी चीज़ एकदम फ्रेश है। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये लाइक ये फ्रोज़न चीज़ आपको मिल गया है या फिर काफ़ी बासी चीज़ आपको मिल गया है। हर कुछ काफ़ी फ्रेश है। और पास्ता भी बहुत अच्छा लगा। ये लग रहा है मुझे कोई स्वीट डिश है। हम्म वही जो हम लोग घर पे खीर खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट है। और एक बात है, ज़्यादा मीठा नहीं है। emirates के खाने को टेन ऑन टेन। Mummy, emirates के खाने को दस में से कितना मार्क्स दोगी?
दस में से दस ही देंगे क्योंकि खाना हमको अच्छा लगा।
तो देख लो अभी हम लोग किसी भी टाइम पाकिस्तान में एंटर कर सकते हैं, मतलब ऊपर से। और मुझे पाकिस्तान से भी बहुत सारा कमेंट आता है, जितने भी लोग पाकिस्तान से देख रहे हो आप लोगों को हाय हेलो। बस एंटर करने ही वाले हैं हम लोग। वैसे कुछ भी बोलो, पूरे जर्नी में काफ़ी यूनिक सा चीज़ सब देखने को मिला है। जैसे कि फ्लाइट में काफ़ी लोग अल्कोहल ले रहे हैं, तो ये एक चीज़ है। पानी कुछ ऐसे मिलता है देख लो। बाकी ये जो अभी हमारा फ्लाइट है ना, पाकिस्तान के ऊपर से जा रहा है, ये एकदम कराची होते हुए जाएगा। ये आ गया अपना कॉफ़ी। एक्चुअली चाय कॉफ़ी का ऑप्शन था, मैंने और मम्मी ने कॉफ़ी लिया है। और अगर आप म्यूज़िक के शौकीन नहीं हो तो कोई बात नहीं, गेम खेलकर भी टाइम पास कर सकते हो, जैसे कि मैं कर रहा हूँ अभी। पैकमैन खेल रहा हूँ मैं, पैकमैन। और भी बहुत सारा गेम है, तो हाँ आप ये सब गेम खेलकर भी टाइम पास कर सकते हो। वैसे देख लो अभी हम लोग पहुँचने वाले हैं मस्कैट। नहीं नहीं मुझे ठंडा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। एक्चुअली ऐसा एक ब्लैंकेट मिलता है पैक होकर, इसको मुझे यूज़ करना था इसलिए मैंने डाल लिया है, क्योंकि अब बस लैंड करने ही वाले हैं हम लोग। वो भी अभी तक ख़त्म नहीं हुआ।
लास्ट सीन है थोड़ा।
मम्मी का मस्त टाइम पास हो गया, एक मूवी देखकर पूरा टाइम निकाल दी मम्मी। मेरा भी अच्छा खासा टाइम पास हो गया एडिटिंग करते करते।
Descent into Dubai. Currently, uh, the uh, local weather is uh, clear skies and forecast to remain that way the rest of the day. The current temperature is thirty-nine degrees Fahrenheit. Uh, it's a hundred four, uh, sorry, thirty-nine degrees Celsius. That's a hundred four degrees uh, Fahrenheit for those who are interested. And we do appreciate you wearing those throughout the flight. Thank you.
ये ऑलमोस्ट हम लोग दुबई पहुंचने ही वाले हैं और मेरे को लगा था कि ये ब्लैंकेट साथ में ले जा सकते हैं, बट ऐसा नहीं है। देख लो मैडम आ गई है, हमें ये ब्लैंकेट और साथ ही ये हेडफोन्स देना होगा। तो ये चला गया अपना ब्लैंकेट, लग रहा है हेडफोन लेने के लिए कोई और आएगा। और ये देखते ही देखते हम लोग दुबई पहुंच गए। Welcome to Dubai. वैसे तो हम लोग इंडिया टाइम लगभग दो बीस में दुबई लैंड हुए।
سيداتي وسادتي، مرحبا بكم في مطار دبي الدولي، حيث التوقيت المحلي هنا الظهر ودرجة الحرارة الخارجية تسعة وثلاثون درجة مئوية.
الرجاء.
Ladies and gentlemen, welcome to Dubai International Airport, where the local time is twelve fifty-one in the afternoon. The temperature is thirty-nine degrees Celsius.
Finally हम लोग Dubai land कर चुके हैं। यहाँ का जो लोकल टाइम हो रहा है वो ट्वेल्व फिफ्टी वन। अगर मैं इंडिया के लोकल टाइम की बात करूँ अभी इंडिया में हो रहा है दो बजकर पच्चीस मिनट। ये देख लो Dubai International airport. थोड़ा सा थक गई होगी बैठे बैठे एक जगह।
बैठे अब देखो इतना दूर का जर्नी कोई कर
वो एक्चुअली एक जगह बैठने से थोड़ा अकड़ आ जाता है ना बॉडी में, वो भी एक सीन है। कोई नहीं, अभी बस लैंड करे जाओगे।
नहीं तो, लेकिन अंदर से खुशी भी है।
ओ भाई ये तो बस नाम का इंटरनेशनल फ्लाइट है। यहाँ पे वही सेम भसड़। अभी जस्ट हम लोग लैंड हुए हैं, लगा ही है फ्लाइट, पूरा भसड़ मच चुका है। फाइनली अभी हम लोग फ्लाइट से निकल रहे हैं और ये शायद इनका फर्स्ट क्लास है, नहीं सॉरी बिजनेस क्लास है। इनका हेडफोन भी काफी मस्त दिया हुआ है। हम लोगों को तो एकदम ढीला सा मिला था। टिकट प्राइस भी तो वैसा है। अभी तक बाहर मतलब धूप में आए नहीं है। तो ये जो देख रहे हो ना ये लिफ्ट है इनका। एक्चुअली हम लोग एक्सेलेटर से भी नीचे जा सकते थे, लेकिन मम्मी है ना, मम्मी को थोड़ा दिक्कत होता है उसमें, इसलिए हम लोगों ने लिफ्ट ले लिया। ये एयरपोर्ट देख लो। Finally we have reached Dubai. अभी सबसे पहला सीन है इमिग्रेशन एंड बैगेज क्लेम का, वो सब आगे ही होगा, जैसा होगा जो भी होगा वो तो आपको मैं बताऊंगा ही। और मम्मी Dubai लैंड करके कैसा लग रहा है? और ये देख लो भाई साहब एयरपोर्ट, भाई साहब ये Dubai airport देख लो, क्या बना रखा है यार इन लोगों ने। लेकिन भाई भीड़ देखकर तो अलग ही थकान हो रहा है मुझे तो। बैगेज क्लेम एंड इमिग्रेशन दोनों इसी साइड है, देखना होगा पहले क्या होता है। मेरे हिसाब से तो इमिग्रेशन होना चाहिए था। हाँ जी, तो इमिग्रेशन वगैरह सब कुछ हो गया है, बताऊंगा क्या क्या हुआ। अभी आ गया हूँ अपने बेल्ट के पास, जो कि बेल्ट नंबर फोर। तो यहीं आएगा अपना लगेज, देखो कहाँ पे आता है। और मम्मी तो आके तब से एयरपोर्ट ही देखे जा रही है, बोल रही है क्या सुंदर एयरपोर्ट है।
सुंदर है यहाँ पे भी।
सही में यार, मतलब अलग ही एयरपोर्ट है, ऐसा एयरपोर्ट मैंने कभी नहीं देखा था। तो अभी हम लोग एयरपोर्ट से बाहर तो निकल गए हैं और ये देख लो जिसका जुमेरा में बुकिंग है। भाई आएंगे आएंगे आएंगे, कभी जुमेरा में भी आएंगे। फिलहाल देखते हैं अपना कौन सा बंदा आया है बाहर, अपना नेम प्लेट के साथ खड़ा होगा। Let's see. हाँ वैसे देख लो यहाँ पे मम्मी के नाम का बोर्ड था यहाँ पे। वैसे हमें इमिग्रेशन से फ्री सिम मिला है, मैं बताऊंगा क्या प्रोसेस था क्या नहीं, बट मैं जा रहा हूँ यहाँ सिम लेने के लिए क्योंकि मुझे इंटरनेट का जरूरत है, कॉल का भी जरूरत है। फाइनली हम लोग एयरपोर्ट के बाहर आ गए हैं और अभी तक तो ठंडा ही लग रहा है, वैसा वो गर्मी महसूस नहीं हुआ अभी तक। हर कुछ देख रहे हैं मम्मी कितना मेंटेन्ड है। अच्छा ये वाले कार से हम लोग जाएंगे।
My name is Fizan from Pakistan.
Fizan From Pakistan.
<laughs> Yes.
ओह। और होटल हमारा यहाँ से टाइम लगेगा लगभग पंद्रह से बीस मिनट। और मैं फर्स्ट टाइम किसी ऐसे कार में बैठ रहा हूँ जिसमें जो ड्राइवर है हमारे लेफ्ट हैंड साइड में बैठे हुए हैं।
सोचो जहाँ से हम लोग उतरे हैं वहाँ से हम लोग कितना चले होंगे।
हाँ Dubai.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, Your head is full of dreams. Tears are a proof.
तो अभी जस्ट मैं अपने होटल में पहुंचा, कि मिल चुका है मुझे। अभी जस्ट मैं ये रूम में चेक इन किया हूँ और अभी बहुत सारा काम है। पहले तो वीडियो को अपलोड करना है, वीडियो ऑलरेडी एडिट कर लिया था मैंने फ्लाइट में ही, तो हाँ उसको अपलोड करना है। और भी बहुत सारा बात आपको बताना है, जैसे कि करेंसी एक्सचेंज को लेकर, सिम कार्ड को लेकर। सिम कार्ड वैसे यहाँ पे फ्री भी मिलता है, फ्री मिलने के बावजूद भी मैं सिम खरीदा हूँ। इसका क्या रीजन है क्या नहीं, मैं दूसरे ब्लॉग में डिटेल में बात करूंगा। आप सिम कैसे ले सकते हो, क्या डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ेंगे, रूम कौन सा मैंने बुक किया, मैं सब कुछ दिखाऊंगा नेक्स्ट वाले ब्लॉग में। ये emirates वाले ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। और बाय the way मैं बता दूं, ये emirates का मैंने इकोनॉमी क्लास में अपना टिकट बुक किया था, तो मेरा जो रिटर्न है वो भी emirates से ही है। तो मैंने जो दो टिकट है उसको पचासी हज़ार में बुक किया है। हाँ जी, और भी बहुत सारे जगह मैं चेक कर रहा था, कहीं नब्बे हज़ार, कहीं तो एक एक लाख रुपया पार हो जा रहा था। मुझे emirates का इकोनॉमी क्लास पचासी हज़ार में मिला। अदरवाइज मेरे पास मुंबई या फिर दिल्ली से भी ऑप्शन था, इंडिगो या फिर स्पाइस जेट का कोई फ्लाइट लेकर आने का। लेकिन हाँ, मैं सोच के रखा था अगर दुबई जाऊंगा तो पहले emirates के फ्लाइट से ही जाऊंगा। इससे अच्छा एयरलाइन मैंने आज तक कभी नहीं देखा।
पहले तो तीन घंटा पिक्चर देखने में ही सब चला गया।
हम्म
ऊपर से खाना भी जो लोग दिए थे ना, इतना अच्छा खाना,
आज emirates फ्लाइट का रिव्यू मम्मी कर देगी।
खाना भी इतना अच्छा था कि बोलिए मत।
हम्म फिर उसके बाद कॉफ़ी चाय के लिए पूछा, फिर ड्रिंक के लिए भी पूछ रहा था।
कॉफी चाय फिर ड्रिंक के लिए भी पूछ रहा था, आपका जो जी जिसको जो चाहिए वो ले ले।
कॉफ़ी भी जो उन लोगों ने दिया ना वो भी काफ़ी सही था, और बीच बीच में से पानी के लिए तो आ ही रहे थे वो। बाकी एक काम करते हैं, ये वाले वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। यहाँ तक ये वीडियो देख ले तो वीडियो को लाइक कर देना। नेक्स्ट वाला ब्लॉग बिल्कुल भी मिस मत करना, जो मैं वहां से एयरपोर्ट से बाहर निकला, एयरपोर्ट में क्या क्या पूछा, मुझसे क्या पूछा, मम्मी से क्या पूछा, मैंने वहां से सिम कार्ड लिया, अगर आप सिम कार्ड लेते हो तो क्या क्या प्रोसेस है, और भी बहुत कुछ है। साथ ही ये रूम का टूर भी देना है मुझे नेक्स्ट वाले ब्लॉग में, आप लोग वो भी देख लेना। यहाँ तक ये वीडियो देख ले तो वीडियो को लाइक कर देना, और अभी तक इस फैमिली से नहीं जुड़े हो, ये जो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है इसको क्लिक करके बन जाना इस फैमिली का हिस्सा। और हाँ, Instagram में मुझे फॉलो कर लो रेगुलर अपडेट्स के लिए। चलो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।
Ella quiere farra, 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 farra. Ella quiere farra, farra, farra. Ella está soltera, no tiene alguien que la amarra.